नमस्कार दोस्तों मैं हूँ ममता तिवारी और आप सभी का स्वागत करती हूँ मेरे चैनल ममता जुवे में कैसे हैं आप सब तो ये बताने के लिए कॉमेंट बॉक्स में जै माता दी हमेशा की तरह जरूर लिखे तो चलिए आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि पती पत्नी के बीच में जो ही मन मुटाओ रहता है तो वो क्यों रहता है क्या हमारा कमजोर हो जाता है किस कारण से रहता है तो इसके लिए आप लोग कहते दिदी उपाय बटाईएगा तो इसके लिए मैं आपको उपाय बताती हूँ कि अगर हम महिलाएं ठाण ले के गूरुवार के दिन हम ये पाँच कारे जरूर करेंगे, अपने पती के सही सलामती के लिए, अपने घर में सुख समृदी के लिए और हमारे पती हमारे साथ सही बेवहार करें, कभी हम दोनों के वीच में अनवर ना हो, किसी की नजग न लगे, तो इसके लिए हम ठान ले कि हम गुरुवार के दिन ये पांच कारे जरूर करेंगे, तो करके ही रहेंगे, सोच लिए हैं तो करेंगे ही, तो इसी के उपर आज क हमारा वीडियो है तो आप बने रहे हैं मेरे साथ मेरे चैनल पर अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा बैल आइकन को प्रेस कर दीजेगा जिससे मेरे वीडियो के नए नोटिफिकेशन आप सभी के पास सबसे पहले पहुँचे तो चलिए सुरू करते हैं तो सबसे पहली बात है सबसे महतपूर बात है कि गुरु गरह हमारे पती और पुत्र के कारक माने जाते हैं अगर हमारे गुरु गरह गुरु विरस्पती जो है मजबूत रहते हैं तो एक तो साधियां भी लड़कियों के मतलब जल्द से जल्द होती हैं और कहीं न कहीं हमारे घर में सुक सम्रीदी के लिए भी गुरु गरह को ही कारक माना जाता है पुत्र और पती के लिए तो सबसे बड़े वो कारक माने जाते हैं कि अगर वो हमारे मजबूत रहते हैं तो हमारे घर में चाह कर भी आसांती पती के साथ जगड़ा, लड़ाई, मन मुटाओ, अनबन ये तो हो ही नहीं सकता अगर मान लिजे कि किसी भी परकार की अगर परिसानी घर में आता है तो कहां से आता है घर में हर सुक समलिधी बनाई है और सबसे पहले दामपत्य जीवन के उपर ही इसका परभाव पढ़ता है अगर हमार जएसे पती को देखने में पतनी की कुछ आदते अच्छी नहीं लगते हैं और पतनी को भी पती के कुछ आदत अच्छे नहीं लगते हैं इसका यही माना जाता है कि हमारे गुरुगरा कहीं ने कहीं कमजोर होते चले जाते हैं तो हमें ठान कर रखनी है कि ये पांच कार हम गुरुवार के दिन जरूर करेंगे अगर अपने पती की सही सलामती चाहते हैं, अपने घर में सुक समरिदी चाहते हैं और अपनी लिए उनकी मन में प्यार चाहते हैं, क्योंकि सीधे अगर दामपत्य जीवन पर माल लिजे अटैक होता है, या मतलब खुसियां चली जाती है, घर का जैसे लगता है ना कि पती इधर मूँ फुला के रहे, पत्नी इधर मूँ फुला के रहे, कोई किसी से बात नही कर रहा है, तो सोच लिजे उस घर में खुसाहाली कहा से आएगी, और घर में समपती थोड़ा कमी रहे, जिसे धान दौलत कमी रहे, और पती-पत्नी अगर मिल जुल करते हैं, हस्मु करते हैं, बातचीत करते हैं, प्यार से रहते हैं, उस घर में तो ऐसे ही लगता है कि हर लेकिन सब खुषी मिल रही है किसी कभी मन वर को इसलिए आप लोग को ध्यान रखनी चाहिए है कि ये श्रुभार की जरूर करणी है तो सबसे पहला कारिक्या है, गुरु गुरह को अगर मजबूत करना है तो गुरुवार के दिन आपको एक तो नौन भेज नहीं खाते हैं, सबी को मालूम है, जितनी सुहागी मालूम है, और लड़कियांрос, गुरुवार के दिन कभी हमें सिर के उपर से नहाणी भी नहीं चा क्यूए क्योंकि ऐसे भी हमारे गुरु घ्राइब कम्जूर होते हैं लड़कियों के होते हैं और हमें पता भी नहीं चलता दूसरा का आइये हमें क्या करनी है कि गुरुभार के दिन आपको आपी सबना GR स्थ मिला लेनी कुछसे की पड़ीयो CC हम प्रयोग इस्तेमाल करते हैं कैसाक स्ना भेश्क प्रहों क हरने यहां में लिए लिए ऑन्मादेंnewid लोग करते हैं जीतना ही पीला चीजों का प्रियोग करते हैं जुत्ष प्रीम होगार। और प्रशंटे में रूप में करें किन देव में वस्त्रॉप के रूप में गरें करना दिको परकूर किराया होकार की जोटो dau áreas के दोत simplement सब्सक्रीम करने लुझारे लेस। एकसाड़ी एक फूर्ट आपको जरूर रखनी चाहिए आप पूझा करें ना करें वि गुरूबार के दिन पीला वश्च जरूर धारण करें पीला वश्च धारण करके आपको दिन रहनी चाहिए उससे भी हमारे विरस पती दें मजबूत होते हैं चौथा चीज क्या है कि गुरुवार के दिन आप लोग ऐसे लड़कियों के लिए तो नियम है कि बरत रखनी चाहिए उनको पूजा अर्चना करनी चाहिए केले के विक्ष का पूजा करके और साधी के लिए मैं कई ऐसे उपाए गुरुवार का बता चुकी हूँ लेकिन जो आपके आस पड़ोस केले का पेड़ है तो केले के पेड़ में भी जल डाल सकते हैं या आप घर में बिश्टु भगवान का फोटो रखें तो जल में डाल कर उनकी पूजा अर्चना उस दिन जरूर कीजिए और उसके बाद उस जल को न अगर नहीं आपको मिल रहा है जैसे केले का पेड़ नहीं मिलता है तो अपने तुलसी जी के पास भी डाल सकते हैं तुलसी जी के क्यारी में डाल सकते हैं लेकिन जरूर उस दिन चने की डाल गोंड और हल्दी को लोटे में डाल कर जरूर आपको पूजा करनी चाहिए क्योंकि उस दिन लक्ष्मी माता का भी द और कथा पढ़ लेते हैं गुरु विरस पती देव का दोकाई हैं तो आपको पुष्टक मिल जाएगी किसी भी मतल़ पूजा पाट के दुकान में जहां पूजा पाट की चीज आपको मिलती हैं वहाँ आपको मिल जाएगी तो अगर वो कथा आप सुनते हैं और दुसरों को सुनाते हैं उससे भी हमारे घर में हमारे पती के साथ हमारा रिष्टा खराब नहीं होता और गुरु विरस पती देव हमारे मजबूत रहते हैं अगर वो मजबूत रहते हैं तो दुनिया की कोई भी ताकत ना आपके घर में परिसानी मतलब आ ही नहीं सकती कहीं से भी तो ये हो गया हमारा चौथा नियम पाच्वा नियम क्या है कि गुरु वार के दिन थोड़ा साफ सफाई आपको कम करनी चाहिए कपड़ा वेगरा ना धोएं जो कि हर लोगों को मालूम है ठान ले कि ये सबकार हमें नहीं करनी है तो नहीं करनी है कपड़ा वेगरा ना धोएं मतलब उस दिन सफाई कमी करें ऐसा ना कि कीचन को लगे साफ सफाई इतना ज्यादा सर्फ सावन के इस्तेमाल कर रहे हैं ड्रेन धो रहे हैं नालिया साफ कर रहे हैं बातरूम धो रहे हैं ना उस प् गुरू विरस्पति देव विखारी के रूप में ही आपका परिक्षा लेने के लिए आते हैं तो इसलिए कभी भी गुरुवार के दिन किसी को कर्ज भी नहीं देनी चाहिए और विखारी को दे सकते हैं लेकिन दरवाजे से ना लोटाएं ठीक है इस बात का आपको ध्यान र अगर वो मजबूत रहते हैं तो पती भी खुश रहते हैं तो अगर दो आदमी खुश रहे तो घर में सुख समरीधी तो आपके ऐसे ही बनी रहेगी तो इन 5 बातों को आपको गाठ बांध कर लेकर चलनी है कि गुरुवार के दिन ये 5 कार हम पक्का करेंगे ध्यान में रखेंगे ठीक है तो यहीं तक का था हमारा वीडियो आसा करती हूं उमीद करती हूं कि इस वीडियो से जितनी मेरी बहने हैं और मताए हैं इन सभी को बहुत अधिक लाब मिलेगा फिर मिलती हूं एक नए वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार स्वस्त रहे सुरक्षित र खुब खुस रहे और एक बार प्रेम से बोलिए गुरु बिरस्पति देव की जय है